जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel Guddu sir classes में। आइए इस वीडियो में आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 9th का मैथ्स चैप्टर 10, ठीक, जिसका नाम है क्या, वृत्त। आप लोगों को पता होगा कि 9th का और इलेवेंथ का, 9th और इलेवेंथ का एग्जाम यानी टर्म 1 जो है कि हो चुका है, अब टर्म 2 की बारी है। तो टर्म 2 का एग्जाम जो है कि जून में निर्धारित किया गया है, या तो फर्स्ट वीक में हो सकता है या तो अंतिम वीक में हो सकता है, ठीक। तो देखिए हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे सर्कल, और सेकेंड टर्म का जो एग्जाम होगा उसमें इससे च-, इस चैप्टर से जो है कि क्वेश्चन रहेगा आपका।
पहले जानेंगे हम लोग देखिए।
तो basic कंसेप्ट किसका, तो वृत्त का। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे किसका, वृत्त किसे कहते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे क्या, वृत्त कहते किसको है। तो देखिए वृत्त कहते किसको है, वृत्त का कुछ इस प्रकार से फिगर बनता है। तो देखिए क्या कहता है, किसी तल में, किसी तल में स्थित बिंदुओं का वह समूह जो किसी एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित होता है, ठीक, ये इसका परिभाषा हुआ। तो देखिए यहाँ पर समझिए परिभाषा, किसी तल में स्थित बिंदुओं का वह समूह। तो देखिए किसी तल में स्थित बिंदुओं का वह समूह मतलब छोटा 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 इसे बिंदु करके मिलाइए आप, ठीक, ऐसे करके मिलाइए, बिंदु का क्या बन गया, ये बिंदु का समूह बन गया। कहता है जो किसी एक निश्चित बिंदु से, जो किसी एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित होता है। ये बिंदु सब जो है ना, कोई एक निश्चित बिंदु से क्या होता है, समान दूरी पर, मतलब यहाँ से ये बिंदु के बीच की दूरी जितना है, यहाँ से वो बिंदु का भी बीच की दूरी इतना ही होना चाहिए, मतलब हर एक बिंदुओं के बीच की दूरी क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए, तभी वो क्या कहलाएगा, वृत्त कहलाएगा, ठीक, क्या कहलाएगा, वृत्त। तो I hope वृत्त को आप लोग समझ गए होंगे अच्छी तरह से, ठीक। तो अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं, किसको, केंद्र को।
देखिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं।
केंद्र किसको कहते हैं, देखिए वृत्त के, है ना, यही तो वृत्त है, इस वृत्त का जो ये जो मिडिल पॉइंट है ये तो ना, तो इसी का नाम क्या है, केंद्र, इसी का नाम क्या है, केंद्र। तो वृत्त में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वृत्त में कितना केंद्र होता है, तो वृत्त में मात्र एक केंद्र होता है, ठीक, याद रखिएगा, वृत्त में कितना केंद्र होता है, एक केंद्र होता है। और ये केंद्र जो है कि क्वेश्चन पूछा जाएगा ऐसे कि वृत्त का केंद्र वृत्त के बाहर होता है या वृत्त के अंदर में होता है, यानी आंतरिक भाग में या बाह्य भाग में। तो आप क्या बोलिएगा, वृत्त के आंतरिक भाग में यानी अंतः भाग में वृत्त का केंद्र होता है, ठीक। I hope केंद्र भी आप लोग पढ़ते हैं किसको, त्रिज्या को।
आप लोग समझ गए।
त्रिज्या किसको कहते हैं, देखिए त्रिज्या क्या बोलेंगे कि त्रिज्या किसको कहते हैं, कि केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड को, केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड को क्या कहते हैं, त्रिज्या। इसे आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। वृत्त का त्रिज्या मतलब केंद्र से यहाँ के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं। कहीं भी आप मिला दीजिए, ठीक, यहाँ से यहाँ भी मिला दीजिएगा तो आप इसका नाम आर ही डालिएगा, यहाँ से यहाँ मिला दीजिएगा आप इसका नाम आर ही डालिएगा। और वृत्त में प्रत्येक त्रिज्या की लंबाई, वृत्त में प्रत्येक त्रिज्या की लंबाई क्या होता है, बराबर होता है, ठीक। और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किसी वृत्त में कितनी त्रिज्याएं खींची जा सकती है, तो किसी वृत्त में अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती है। जैसे देखिए ना, ऐसे करके आप डाल सकते हैं आराम से। ये हो गया कोई वृत्त और इसका हो गया ये केंद्र, ठीक। केंद्र से यहाँ के बीच की दूरी को आर कहते हैं। तो देखिए अनंत त्रिज्या खींच सकते हैं और प्रत्येक त्रिज्या की लंबाई क्या होती है, बराबर होती है। प्रत्येक त्रिज्या की लंबाई क्या होती है, बराबर होती है। तो देखिए कितना त्रिज्या खींचा जा सकता है, अनंत यानी बहुत अनेक त्रिज्या खींचा जा सकता है, ठीक। अनेक त्रिज्याएं खींची जा सकती है। तो त्रिज्या भी आप लोग समझ गए हैं, ठीक। त्रिज्या को किसे डिनोट करते हैं, आर से। अब हम लोग पढ़ते हैं वृत्त का तल। अब हम लोग समझते हैं किसको, वृत्त के तल को। तो देखिए वृत्त का तल को समझने से पहले हम लोग जो है कि इस फिगर को बना दिए हैं। तो याद रखिएगा वृत्त को जो बनाया जाता है ना वो किसी तल में ही बनता है, हवा में नहीं बनता है, ठीक। किसी तल में बनेगा। मान लिया जाए ये कोई तल था, ठीक, और इस तल में हम लोग क्या, इस तल में हम लोग किसको ड्रॉ किए हैं, कोई वृत्त बना है। और इस तल को जो है ना, ये वृत्त को खींचने से इस तल को तीन भागों में डिवाइड कर दिया है। कौन कौन, तो देखिए इसका नाम क्या है, इसका नाम है कौन सी, वृत्त। यही जो है इसका नाम क्या है, वृत्त, याद रखिएगा। यही जो है ये सब क्या है, ये वृत्त है, ठीक। इसका नाम क्या है, वृत्त। इसको हम लोग क्या कहते हैं, वृत्त कहते हैं, ठीक। और इस जो लंबाई किसको क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, जिसको आर से डिनोट करते हैं। तो देखिए हम लोग समझ रहे थे क्या, वृत्त की तल यानी वृत्त का तल। तो देखिए ये कोई तल था, इस तल में हम लोग क्या किए, वृत्त को ड्रॉ कर दिए। तो इस तल को जो है कि वृत्त को खींचने से इस तल को तीन भाग में डिवाइड कर दिया। कैसे, तो देखिए एक हो गया ये आंतरिक भाग, इस भाग को क्या बोलेंगे, आंतरिक भाग, जिसको आंतरिक भाग जिसको बोलेंगे क्या, अंत भाग। और एक हो गया क्या, ये बाह्य भाग, एक हो गया कौन, बाह्य भाग। और एक हो गया क्या, और ये हो गया एक वृत्त, एक बन गया क्या, वृत्त। तो वृत्त का तल कितना होता है, तीन तल होता है। एक होता है बाह्य भाग, एक होता है बाह्य भाग, और एक होता है वृत्त, और एक क्या होता है, एक होता है आंतरिक भाग या अंतः भाग, अंतः भाग, ठीक। याद रखिएगा कि किसी भी वृत्त का कितने तल होते हैं, तीन तल होते हैं। एक बाह्य भाग, एक वृत्त होता है, एगो अंतः तल होता है। तो देखिए ना, तो इसलिए ना क्वेश्चन बोला है कि केंद्र जो होता है, कि क्वेश्चन पूछा जाएगा केंद्र जो होता है वृत्त के बाहर होता है कि अंदर होता है, तो क्या होता है, वृत्त के अंदर होता है, ठीक। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछता है कि वृत्त का केंद्र जो है वृत्त के बाहर में स्थित होता है या अंदर में स्थित होता है, तो अंदर में स्थित होता है। I hope आप लोग जो है कि वृत्त के तल को भी समझ गए होंगे। अब हम लोग समझते हैं वृत्त की परिधि, यानी वृत्त की परिधि किसको कहते हैं। तो देखिए वृत्त के परिधि किसको कहते हैं, क्या बोलेंगे? ये वृत्त का क्या है, यही वृत्त है ना, ये वृत्त है। तो ये वृत्त के परिधि का परिभाषा निकलेगा कि पूरे वृत्त की लंबाई को, पूरे वृत्त के लंबाई को ही क्या बोलते हैं, वृत्त की परिधि बोलते हैं। यानी कि वृत्त की कुल लंबाई को ही क्या बोलते हैं, वृत्त की परिधि बोलते हैं। मतलब क्या कि ये कोई वृत्त है और ये वृत्त की जो ये तो लंबाई है, इसी को क्या बोलेंगे हम लोग, वृत्त की परिधि। इसको और दो नाम से जानते हैं, एक परिमाप और एक नाम से जानते हैं परिमिति। ठीक, आप लोग परिधि भी समझ गए होंगे किसको कहते हैं परिधि। तो पूरे वृत्त, यानी यही ना वृत्त है, यही तो वृत्त है, पूरे वृत्त के लंबाई को ही क्या कहते हैं, वृत्त की परिधि कहते हैं। ठीक, अगला हम लोग देखते हैं क्या, वृत्त की जीवा किसको कहते हैं, वृत्त की जीवा। तो देखिए जीवा अब किसको कहते हैं, वृत्त का जीवा किसको कहते हैं। सपोज that ये कोई क्या है, वृत्त है, ठीक, और ये कोई एक बिंदु है वृत्त का और ये भी कोई एक बिंदु है वृत्त का, ठीक। जब इसको मिला देंगे तो ये क्या कहलाएगा, जीवा। इसका नाम क्या पड़ेगा, जीवा। तो देखिए इसको कैसे परिभाषित करेंगे, बोलेंगे क्या कि वृत्त को है ना, या वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को, वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को क्या बोलेंगे, जीवा बोलेंगे। ठीक, याद रखिएगा, वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को क्या बोलेंगे, जीवा कहलाता है। ठीक, आप किधरों से भी खींच सकते हैं, यहाँ से देखिए एक बिंदु वृत्त का लेंगे और एक बिंदु यहाँ से लेंगे और इसको ऐसे करके खींच देंगे, क्या कहलाएगा, ये भी जीवा कहलाएगा, ये भी क्या कहलाएगा, जीवा कहलाएगा। ठीक, याद रखिएगा वृत्त का जीवा एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेगा। और यहाँ पर ध्यान दीजिए कि ऐसा था फिगर, यहाँ से यहाँ क्या हो गया, ये जीवा कहलाएगा। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन पूछेगा जीवा वृत्त के कितने बिंदुओं को टच करता है, यानी कि कितने बिंदु को छूता है, तो दो बिंदु को छूता है। देखिए ये हो गया जीवा और ये भी क्या कहलाएगा, जीवा, ये भी क्या कहलाएगा, जीवा, और यह है सेंटर, ठीक, और ये भी होगा जीवा, और ये सेंटर से गुजार दिए, ठीक, और ऐसे सब क्या कहलाएगा, जीवा। तो मतलब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किसी वृत्त में, किसी वृत्त में कितनी जीवाएँ खींची जा सकती है। तो देखिए कितना जीवा खींचे हैं, अभी औरों खींचाएगा इसमें, तो याद रखिएगा किसी भी वृत्त में कितनी जीवाएँ खींची जा सकती है, अनंत जीवाएँ खींच सकती है, मतलब क्या, अनेकों जीवाएँ खींची जा सकती है। और देखिए इस वृत्त में सबसे बड़की जीवा कौन तो कहलाएगा, यही ना कहलाएगा। देखिए जैसे जैसे ऊपर गए बढ़ते चला गया, ठीक, और फिर इसके बाद से जो हम चलते गए अब घटते चला गया है, ठीक। तो मतलब क्या, इस वृत्त का सबसे बड़ा जीवा कौन होगा, जो केंद्र से होकर जा रहा है, ठीक, जो केंद्र से होकर जा रहा है उसी को क्या बोलेंगे, बड़ी जीवा। और यही बड़ी जीवा को क्या कहते हैं हम लोग, व्यास कहते हैं, वृत्त का व्यास कहते हैं, ठीक। वृत्त के यानी कि ये केंद्र से अगर यदि इसको ऐसे मिला देंगे ना तो इसी को क्या बोलेंगे हम लोग, व्यास। तो देखिए यहाँ से यहाँ आर और यहाँ से यहाँ भी तो बोलेंगे आर, तो मतलब ये टोटल क्या कहलाएगा, व्यास। टोटल क्या कहलाएगा, व्यास कहलाएगा। तो देखिए व्यास बराबर जो मेरा सूत्र निकल जाएगा कैसे निकलेगा, यानी यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे, व्यास बोलेंगे, व्यास। तो देखिए व्यास बराबर कितना हो गया, एगो आर इधर और एगो आर इधर, मतलब एक त्रिज्या और एक त्रिज्या, मतलब क्या आर जोड़ आर, मतलब व्यास बराबर सूत्र क्या बन गया, आर जोड़ आर क्या हो गया, टू आर, मतलब क्या दो गुना त्रिज्या, दो गुना त्रिज्या, मतलब व्यास बराबर सूत्र क्या बन गया, दो गुना त्रिज्या। तो क्वेश्चन पूछेगा वृत्त का व्यास जो होता है, वृत्त का व्यास जो होता है वो त्रिज्या का कितना गुना होता है, दो गुना, तीन गुना, एक गुना या आधा होता है। तो कितना गुना होता है, दो गुना होता है। वृत्त का व्यास जो है वो त्रिज्या का कितना होता है, दो गुना होता है, ठीक। और यहीं से फ्री कर लीजिए, जब व्यास बराबर क्या निकल गया, दो गुना त्रिज्या, तो यानी व्यास बराबर हो गया आपका सूत्र दो गुना त्रिज्या। तो त्रिज्या बराबर सूत्र क्या निकलेगा, त्रिज्या बराबर क्या होगा, व्यास बटा दो, व्यास बटा दो। तो यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन जाएगा कि वृत्त का त्रिज्या जो होता है वो व्यास का क्या होता है, आधी होता है, दूसरे डिवाइड कर रहा है तो मतलब क्या होता है, आधा होता है। I hope आप जो है कि ये जीवा भी समझ गए होंगे और ये व्यास और त्रिज्या भी समझ गए होंगे। अब हम लोग समझते हैं चाप, यानी वृत्त की चाप किसको कहते हैं। तो देखिए अब हम लोग समझते हैं क्या चाप, यानी चाप किसको कहते हैं। तो देखिए चाप किसको बोलेंगे, क्या बोलेंगे कि ये वृत्त है, इसका नाम क्या है, यही तो नाम है क्या इसका, वृत्त, यह है वृत्त। तो क्वेश्चन ये चाप किसको कहेंगे, तो चाप कहेंगे कि वृत्त के दो बिंदुओं के बीच के भाग को ही क्या कहते हैं, चाप कहते हैं। दो बिंदुओं के बीच का भाग यानी बीच की दूरी। देखिए एक बिंदु यहाँ लिए और एक बिंदु यहाँ लिए, यानी यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को ही क्या बोलेंगे हम लोग, चाप बोलेंगे, वृत्त का चाप बोलेंगे। तो चाप देखिए, तो परिभाषा क्या बनेगा इसका, तो क्या बोलेंगे, वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के भाग या दूरी को क्या कहते हैं, वृत्त का चाप कहते हैं, वृत्त का चाप कहते हैं। तो देखिए चाप के प्रकार का हो गया, दो प्रकार का हो गया, एक हो गया एक चाप इधर से और एक चाप हो गया इधर से, तो यानी चाप हो गया क्या गो, दो गो। तो एगो बड़ा चाप बन गया और एगो बन गया कैसा, छोटा चाप। तो थोड़ा सा इधर ध्यान दीजिएगा, चाप यानी कि एक होता है क्या, देखिए छोटा को बोलते हैं हम लोग क्या, गणित में छोटा को बोलते हैं क्या, लघु, छोटा को बोलते हैं लघु और बड़ा को बोलते हैं हम लोग क्या? दीर्घ। बड़ा को क्या बोलते हैं? दीर्घ। कॉपी में इसको नोट करते रहिएगा। इस टॉपिक से जो है कि आप लोगों का बोर्ड एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक, कि वृत्त का व्यास जो होता है वो त्रिज्या का क्या होता है? दुगुना होता है कि आधी होता है? तो दुगुना होता है, ठीक। वृत्त का त्रिज्या जो होता है वो व्यास का क्या होता है? आधी होती है। ये सब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वृत्त का केंद्र जो वृत्त के बाहर होता है कि अंदर होता है, तो आंतरिक भाग यानी अंदर में होता है, ठीक। वृत्त में कितनी त्रिज्याएं खींची जा सकती है? अनेक खींची जा सकती है। ये सब क्वेश्चन बनेगा इससे। तो ध्यान दीजिए इधर कि छोटा को क्या बोलते हैं गणित में? लघु बोलते हैं, और बड़ा को क्या बोलते हैं? दीर्घ बोलते हैं। और ये क्या है? चाप है मेरा, क्या बना है ये? चाप बना, यानी कि यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे हम लोग? चाप। यानी वृत्त के दो बिंदुओं, यानी एक बिंदु यहाँ वृत्त का है, एक बिंदु यहाँ है, यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे हम लोग? चाप बोलेंगे। तो देखिए ये हो गया छोटा चाप और ये हो गया बड़ा चाप। तो छोटा चाप को बोलेंगे हम लोग क्या? छोटा को बोलते हैं लघु, तो छोटा को बोलेंगे लघु चाप, और ये बड़ा जो हो गया इसको बोलेंगे दीर्घ चाप। इसको क्या बोलेंगे? दीर्घ चाप। चाप तो दोनों है, बट क्या है कि ये छोटा ये बड़ा है और ये तो क्या है? छोटा है। तो छोटा है तो लघु चाप बोलिएगा और बड़ा है तो दीर्घ चाप बोलिएगा, ठीक, खत्म। आई होप कि आप लोग जो है कि चाप भी अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अब हम लोग समझते हैं क्या वृत्त खंड, कि वृत्त खंड किसको कहते हैं। तो देखिए वृत्त खंड किसको कहते हैं, समझिएगा। वृत्त खंड किसको कहते हैं? इसको अभी हम लोग पढ़े थे, क्या कहते हैं? वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखा खंड को, रेखा खंड को, हाँ, इसको क्या बोलते थे? जीवा। इसका नाम क्या दिए थे हम लोग? जीवा, ठीक। और जीवा हो गया ये, और ये हो गया चाप। तो ऐसे बनेगा ये वृत्तखंड का परिभाषा कि जीवा, वृत्त की जीवा और चाप के बीच के क्षेत्र को, जीवा और चाप के बीच के क्षेत्र यही हुआ, ये हो गया जीवा और ये हो गया चाप, इसका बीच का क्षेत्र यही कहलाएगा। तो यही क्षेत्र क्या कहलाएगा हम लोग का? वृत्तखंड। क्या कहलाएगा हम लोग का? वृत्तखंड। वृत्तखंड, यही तो चाप हम लोग का क्या कहलाएगा? वृत्तखंड। अब वृत्तखंड भी देखिए कितना हो गया, यानी वृत्तखंड मतलब वृत्त का टुकड़ा, एगो छोटा टुकड़ा, ठीक। अब देखिए ये वृत्तखंड भी दो तरह का बन गया, एक हो गया ये तो और एक हो गया ये वाला, ठीक, एक हो गया ये वाला हम लोग का। तो ये वाला जो हो गया मैंने दो दो को निकल गया वृत्तखंड हम लोग का। तो उसी तरह बोलेंगे ये छोटा वृत्तखंड है तो बोलेंगे लघु वृत्तखंड, छोटा को क्या बोलेंगे? लघु वृत्तखंड, और बड़ा रहेगा तो क्या बोलेंगे इसको? दीर्घ वृत्तखंड, दीर्घ वृत्तखंड। बड़ा को क्या बोलेंगे? दीर्घ वृत्तखंड, और छोटा को क्या बोलेंगे? लघु वृत्तखंड, ठीक। अब देखिए ये भी समझ गए होंगे ये वृत्तखंड। तो हम लोग समझते हैं किसको अब? त्रिज्यखंड को, यानी त्रिज्यखंड किसको कहते हैं।
तो देखिए त्रिज्यखंड किसको कहते हैं? त्रिज्यखंड, इसका मतलब नाम में क्लियर हो रहा है, त्रिज्या से बना खंड को क्या बोलेंगे? त्रिज्य खंड बोलेंगे। तो देखिए त्रिज्यखंड कैसे बनेगा? इस वृत्त का केंद्र कौन तो कहलाएगा? ये तो कहलाएगा वृत्त का केंद्र मान लिया जाए, और यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे? त्रिज्या बोलेंगे, और यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे? त्रिज्या। तो क्वेश्चन कैसे, इसका आंसर कैसे देंगे त्रिज्यखंड का? बोलेंगे क्या, दो त्रिज्याओं से घिरे क्षेत्र को, दो त्रिज्याओं से घिरे क्षेत्र को क्या करेंगे? त्रिज्यखंड कहेंगे। यानी एक क्षेत्र ये बन गया और एक क्षेत्र हम लोग का क्या बन गया, ये ठो बन गया। एक क्षेत्र ये बन गया हम लोग का और एक क्षेत्र कौन ठो बन गया, ये ठो बन गया। तो देखिए दो त्रिज्याओं से घिरे क्षेत्र को क्या बोलेंगे? त्रिज्य खंड। तो देखिए कौन ठो बड़ा त्रिज्यखंड है, एक त्रिज्यखंड इधर बन गया और एक त्रिज्यखंड बन गया उधर। तो देखिए ये छोटा जैसा है, इसको बोलेंगे लघु त्रिज्यखंड, लघु त्रिज्यखंड, इसको बोलेंगे लघु त्रिज्य खंड, और इसको ये बड़ा है तो इसको बोलेंगे दीर्घ त्रिज्य खंड, दीर्घ त्रिज्य खंड, दीर्घ त्रिज्य खंड। ठीक है, तो देखिए सारा बिंदु को हम लोग देख लिए हैं। अगला वीडियो जो हम लोग बनाएंगे वो बनाएंगे क्लास टेन, ये, चैप्टर टेन का जो है कि 10.1। हालांकि आप पलटा के दिखेगा तो सारा क्वेश्चन बन जाएगा। क्वेश्चन यही सब पूछा जाएगा कि वृत्त के कितने तल होते हैं, तो 3 गो तल होता है। त्रिज्या क्या होता है, व्यास का आधा होता है कि दुगुना होता है, तो आधा होता है। ये सब क्वेश्चन है। हालांकि हम वीडियो बना देंगे, ठीक। अगर यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे साथ जुड़ जाइए। हम जो है कि प्रत्येक दिन जो है कि सेकेंड टर्म का यानी term 2 का वीडियो अपलोड करते रहेंगे। साइंस मैथ, ठीक, साइंस और मैथ का हम लोग वीडियो जो है कि अपलोड करते रहेंगे और आप नोट बनाते रहिए, नोट्स बनाते रहिएगा और अच्छा से देखते रहिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।